नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग। तो आज हमारे जो वोकैब सीरीज के पांच वर्ड्स होने वाले हैं, पहला होगा पेस्टिलेंस, दूसरा होगा ऑबफुस्केट, इसको ऐसे पढ़ेंगे, पेरिलस, उसके बाद स्लिप अप और फिर फिशर्स। ठीक है, ये हमारे पांच वर्ड्स होने वाले हैं और ये पांचों वर्ड्स हमने द हिंदू न्यूज़पेपर को एनालाइज किया और उसमें से फिर निकाल के हमने इसकी मीनिंग समझी, इसकी मीनिंग क्या है और उससे रिलेटेड हमने सेंटेंस बनाया और मैं आपके सामने लेके आया हूँ। तो पहला वर्ड जो हमारा है वो है पेस्टिलेंस। अब पेस्टिलेंस इसका मतलब क्या होता है? प्लग और एपिडेमिक, मतलब कि आपदा। जैसे कि अभी इस टाइम कोरोना वायरस चल रहा है तो ये भी एक तरह की पेंडेमिक है, हमारी आपदा है। तो इसको भी आप अगर बोलना चाहें तो आप बिल्कुल ये सिनोनिम है तो पेस्टिलेंस भी आप कह सकते हैं। बहुत से न्यूज़पेपर में एपिडेमिक की जगह पर हम पेस्टिलेंस यूज़ कर रहे हैं, कभी-कभी लोग समझ नहीं पाते हैं। तो आज समझिए कि पेस्टिलेंस का मतलब हुआ एपिडेमिक। ठीक है, और यहाँ थोड़ी गलती हो गई, माफ़ करिएगा, तो एल लगा देते हैं यहाँ पर। ठीक है, पेस्टिलेंस। अब फर्स्ट सेंटेंस हमारा है in Africa the pestilence known as Ebola. अब देखिए भैया, अफ्रीका की बात हो रही है यहाँ, तो अफ्रीका में जो पेस्टिलेंस है, और पेस्टिलेंस मतलब आपको हमने बताया भैया कि प्लग, प्लग मतलब आपदा, आपदा जो है जो हुई थी और उसका नाम क्या था? इबोला। भैया इबोला नाम की जो हमारी आपदा थी उसने बहुत सारे, हमारी नहीं मतलब कि जो आपदा थी उसका नाम इबोला था, उसने किल किया, मारा बहुत सारे लोगों को, ह्यूज नंबर ऑफ पर्सन को उसने मारा। ठीक है, किसने मारा? इबोला ने मारा। इबोला क्या थी? एक बीमारी का नाम है, एक आपदा है, और वो क्या है भैया? पेस्टिलेंस। ठीक है, चलिए सेकंड वर्ड उठाते हैं, देखते हैं भैया क्या है ये। सेकंड वर्ड है हमारा ऑबफुस्केट। इसको ऐसे पढ़ेंगे, कैसे? ऑबफुस्केट। और ऑबफुस्केट मतलब होता है कंसील, इसका मतलब छिपाना, कोई चीज़ को छिपा छिपा लो तो उसका मतलब हो जाता है कंसील, और उससे ही जो वर्ड बनता है उसका सिनोनिम हो जाता है ऑबफुस्केट। अब सेकंड बिल्कुल एकदम जो है वही उतार दिया, बिल्कुल जैसे पॉलिटिशियन क्या करते हैं आजकल, बहुत से ऐसे इश्यूज होते हैं छुपा लेते हैं तुरंत, तो बिल्कुल वैसे ही हमने सेंटेंस भी लिखा है आज कि politicians have once again obfuscate the issue. तो पॉलिटिशियन ने एक बार फिर छुपा लिया इश्यूज को। ठीक है, सेंटेंस का मतलब है, क्योंकि ऑब्फुस्केट मैंने आपको बताया कंसील करना, कोई एक चीज़ को छुपाना। थर्ड वर्ड आया हमारे सामने पेरिलस। पेरिलस मतलब होता है डेंजरस, हैजार्डस, खतरनाक। ठीक है, आप कह सकते हैं खतरनाक। थर्ड बना since the journey is perilous, क्योंकि जर्नी बहुत ही खतरनाक थी, बहुत ही खतरनाक है, थी नहीं है, क्योंकि यहां पर इज लगा हुआ है तो इसलिए बहुत खतरनाक है। Be sure to bring a first aid kit, तो सुनिश्चित करें कि अपने साथ एक फर्स्ट एड किट जरूर ले लें। अब खतरनाक जर्नी है, कुछ भी हो सकता है, चोट वगैरह लग गई भैया तो हमने तुरंत जो है फर्स्ट एड किट निकाली और लगा ली। तो इसीलिए बोला जा रहा है क्योंकि जर्नी बहुत ही खतरनाक होने वाली है, खतरनाक है, तो आप एक ज़रूर फर्स्ट एड किट रख लें। फोर्थ आया भैया हमारे सामने स्लिप अप। स्लिप अप मतलब होता है इनएक्यूरेसी, गलती भी आप बोल सकते हैं।
चलिए लिखते नहीं है, बता देते हैं, गलती। फोर्थ फिर इससे जो बना वो है we can not afford another slip up like this one ठीक है, हम और ज़्यादा एफर्ट नहीं कर सकते इस तरह की गलती जो हुई है। लाइक this one इस तरह की गलती को हम एफर्ट नहीं कर सकते। ठीक है, चलिए अब आता है फिफ्थ जो है हमारा फिशर्स। फिशर्स इसको पढ़ेंगे। इसका मतलब होता है लीक, रिफ्ट, दरार पड़ जाती है बीच में तो उसमें अगर पानी वगैरह तो चूने लगता है तो वही दरारें बोलते हैं हम लोग, फिशर्स को दरार कहते हैं। अब फिफ्थ इससे सेंटेंस बन रहा है वो आ रहा है यहाँ पर आफ्टर द अर्थक्वेक, अर्थक्वेक के बाद। अब अर्थक्वेक अर्थक्वेक जब आया होगा तो इसने टेक्टोनिक प्लेट जो है हमारी वो क्या हुई होंगी, हिली होंगी, और जब हिली होंगी तो बीच में कहीं ना कहीं जो लैंड पर थोड़ा अपना इंपैक्ट छोड़ गई होगी और बीच में दरारें बना गई होंगी। तो जब दरारें बना गई होंगी, यहाँ पर घर है, ये स्ट्रीट है, अब ये स्ट्रीट जब है और ये घर है तो इसके बीच में जब दरारें बना गई तो ये थोड़ा घर स्ट्रीट दूर हो गया। तो इसी ये सेंटेंस से मैंने आपको मतलब बताया कि a fissure fixed the street outside. तो फिशर ने क्या किया, जो स्ट्रीट स्ट्रीट को थोड़ा और आउटसाइड की तरफ खिसका दिया, ठीक है, क्योंकि दरारें बनी, दरारें जब बनी ये समझ लीजिए आप क्या है, स्ट्रीट है और ये आपका घर है। अब ये दर, अब जो है बढ़िया एकदम भूकंप आया और ये ऐसे हो गई, तो अब ये देखिए अब थोड़ा आउटसाइड हो गई। तो इस सेंटेंस का मतलब यही है। आज हमने वोकेबलरी के पांच बहुत बढ़िया शब्द समझे। पहला आया पेस्टिलेंस, उसके बाद ऑफिसगेट, उसके बाद ऑफुस्केट, बोलने में थोड़ी दिक्कत हो रही है, ऑबफुस्केट, उसके बाद पेरिलस, फिर स्लिप अप और फिजर्स, ठीक है। फिर हमने सेंटेंस से उसकी मीनिंग समझी। आइए एक चीज और समझ लेते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, पार्ट्स ऑफ स्पीच। अब जैसे कि ये दा के बाद आया हुआ है तो ये नाउन है, इसी के बारे में बात हो रही है, तो पेस्टिलेंस यहाँ पर एज अ नाउन यूज हुआ है। सेकंड में जो हमारा ऑबफुस्केटेड है ये हमारा वर्ब की पोजीशन पे यूज हुआ है, तो ये वर्ब हुई। थर्ड में हमारा जो पेरिलस यूज हुआ है ये एडजेक्टिव की पोजीशन पे यूज हुआ है। फोर्थ में हमारा जो स्लिप अप यूज हुआ है ये एक हमारा नाउन या नाउन की पोजीशन पे यूज हुआ है, तो ये नाउन बन गया, ठीक है। फिर उसके बाद लास्ट में जो हमारा सेंटेंस है उसमें फिशर जो है वो नाउन की पोजीशन पे यूज हुआ है, तो ये फिशर हमारा नाउन बन गया। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में कल फिर कुछ और पांच शब्दों के साथ, अच्छे शब्दों के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। Thank you so much. जय हिंद।